नमस्कार देव नूज में आपका स्वागत है आई आज हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के तीसरे चरण की तो तीसरे चरण जनपाज जालों 26 तारिक को वोटेंग करना है हमारे बीच में सभी घाओं के अंदर चाह प्रतियासी हो चाह बीडीसी हो चाह जिलापंच्या प्रतियासी जो पूरे गाओं के अंदर एक अपनी रुझान के मध्यम से पूरे गाओं के अंदर आसिरवाद लेते लेते हैं हमारे बीच में आ चुके जनका नाम है राम जीवन खटीजी जो बीडीसी प्रतियासी हमारे बीच में मौजूद है इंसे जानते कि आखिर को मुद्दे के लिए लड़ रहा हूं सर्थ और हमारा बीडीसी जैसे हमारा सपल होता है तो मैं बिलाकपुरुब की तयारी कर रहे हूं और मेरा कहना है मैं बादा करता हूं मैं अपने गाओं को जो किसने भी विकास नहीं किया है वो मैं करके दिखाऊंगा राम जीवन खट नालियों की सपाई नहीं हो रही है और किसी के आवाज किसी के नहीं आए जिसको जो पात्रे उसके लिए अभी तक आवाज यहां पर बित्रह नहीं हुआ है तो दो दिन के अंदर में 5 पर से करूंगा तनमन धंसे जो हमारे अंदर है मैं अपनी जुनूर्फ पूरा करूंगा अभी मेरे 29 साल हुमार हुई है मैं इसलिए मुद्य पे लागा हूं कि गाहां का विकास करूंगा सबसे पहले मैं गरीब हों को देखूंगा जिसकी आवाश नहीं आई उसको में सौ में सौ परसेट आवाज दिलाओंगा और यहां जो काम नहीं हुआ करमचारी को सब्सकृत मैं यह करा हुआ मंदिर कार रखा है इसका मंदर की यह कैसे किसने क्या मानते हो कितना यूब आपके साथ है हमारे यूब हमारे साथ में कितना भरोसा है राम जीवन खटीक पर यह थे राम जीवन खटीक जी ब्रगुवां से बीटी सी प्रतियासी को दावेदारी कर रहा है बास्तब में युवा है नई धरका ने इनका कहना है कि आगे का गाँवालों का असरवाद मिला विविकास भरफूर कराएंगे अब देखने वाली बात है कि आकर कर 26 तारिक को कितने ग्राम ब्रगुवां के अंदर इन पर आसरवाद करने की लोग मन मना रहे हैं वो तो दो त किसी बनकर ग्राम ब्रगुवां के अंदर चमकाने का काम करेगा केमरामेन आकास के साथ देवन समद्धाता देवनूच शासी